आज की रेमेडी मैं दो स्टेप में आपको बताऊंगी। फर्स्ट स्टेप में चेहरे को चमकाने का तरीका और सेकंड में इसी रेमेडी में और हम इंग्रेडिएंट को यूज़ करके और हाथों पैरों को चमकाएंगे। ये रेमेडी आपके चेहरे पे, गर्दन पे, हाथों पैरों पे 10 साल पुरानी से पुरानी टैनिंग जमी है उसे भी मिनटों में साफ़ करके आपके चेहरे और आपके शरीर को, हाथों पैरों को एकदम चमका देगा। यह हमारी स्किन को एंटी एजिंग से बचाता है और स्किन में चेहरे पे कसाव लेके आएगा और wrinkles, फाइन लाइन, झुर्रियों को जड़ से ख़त्म करेगा। इतना ही नहीं, चेहरे के दाग धब्बों को भी जड़ से ख़त्म करेगा और स्किन में ग्लो लेकर आएगा और फेयरनेस लेके आएगा। Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं आज आपके साथ ऐसी अमेजिंग रेमेडी शेयर कर रही हूँ जिसे हफ्ते में दो बार यूज़ करना है और इसे यूज़ करने के बाद में आपके चेहरे पे अगर पिगमेंटेशन है, अनइवन स्किन टोन है, डार्क स्पॉट्स है, डल स्किन है या रंग काला पड़ गया है, धूप से काला है, सनटैन है, किसी भी वजह से आपकी स्किन पर कालापन है, दाग धब्बे हैं, झुर्रियाँ हैं, ये सब कुछ दूर हो जाएंगे और आपकी स्किन का कलर एकदम फेयर हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा आपका चेहरा ग्लो करने लगेगा। तो गाइज़, इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा और इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब के बिना बिल्कुल मत जाइएगा, ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जो भी लोग इस तरह की प्रॉब्लम से परेशान हैं, कालापन, दाग धब्बे, झुर्रियों से, उन्हें इसका पूरा फ़ायदा मिल सके। तो चलिए रेमेडी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें एक आलू ले लेना है, यानी कि एक पोटैटो ले लेना है। गाइज़, आलू का यूज़ आपने सिर्फ सब्जी बनाने के लिए किया होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं आलू हमारी स्किन के लिए कितना बेनिफिशियल है? अगर नहीं जानते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखने के बाद में आप खुद जान जाएंगे कि आलू हमारी स्किन की सभी तरह की दाग धब्बों को हटाने में, झुर्रियों को हटाने में, स्किन को टाइट करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है और स्किन पे बहुत ही ज़्यादा चमक लेके आता है। तो यहाँ पे गाइज़ मैंने एक आलू ले लिया है और इसको अच्छे से वॉश करके अब हम इसे पील ऑफ कर लेंगे। इसका छिलका अलग कर देंगे और एक ग्रेटर लेंगे और इस आलू को हम ग्रेट कर लेंगे। गाइज़, ये इतनी पावरफुल रेमेडी बन के तैयार होगी जो कि आप चेहरे के दाग धब्बों पे वर्क करेगी, झाइयों पे वर्क करेगी, सन टैन है या झुर्रियाँ हैं, अगर आंखों के नीचे काले घेरे हैं, डार्क सर्कल हैं, स्किन का रंग काला पड़ गया है, कालापन बहुत ज़्यादा है अगर आपके चेहरे पे, तो उस पर बहुत ही ज़्यादा मैजिकल वर्क करेगा। तो यहाँ पे गाइज़ मैंने आलू को ग्रेट कर लिया है। अब हमें एक बाउल लेना है और इस आलू का जो ग्रेट किया हुआ पार्ट है इसको इस तरह से हाथ में लेके दबा दबा के इसका पूरा जूस हम बाउल में कलेक्ट कर लेंगे। गाइज़, यहाँ पे मैंने आलू का रस एक बाउल में अलग कर लिया है। अब आप इसको देखना गाइज़, जब आप इसको थोड़ी देर तक ऐसे ही रहने देंगे ना तो इसका जो स्टार्च होता है वो पूरा नीचे जम जाएगा और ये स्टार्च हमारे चेहरे की झुर्रियों को ख़त्म करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। इसमें जो कसाव होता है वही कसाव हमारे चेहरे पे लाएगा। ये wrinkles, फाइन लाइन, झुर्रियाँ, सारी प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करेगा। नेक्स्ट हमें लेना है लेमन यानी कि नींबू। हाफ नींबू लेंगे और उसका रस हम इसमें डाल देंगे। नींबू में ब्लीचिंग प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा होती है, ये हमारे चेहरे पे चमक लेके आता है, दाग धब्बों को दूर करता है, कालेपन को ख़त्म करता है और आलू में भी ब्लीचिंग प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा होती है। जब हम आलू और नींबू को मिक्स करते हैं ना गाइस, तो इसका पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हम लेंगे हाफ टी स्पून रोज़ वाटर यानी कि गुलाब जल। नेक्स्ट हम लेंगे ग्लिसरीन। तीन से चार बूंद हम ग्लिसरीन की इसमें ऐड करेंगे। ग्लिसरीन हमारी स्किन को मॉइस्चराइज रखता है, हमारी स्किन को ब्राइट करता है और हमारी स्किन में बहुत ही गजब का ग्लो लेकर आता है, चमक लेकर आता है। अब अगला इंग्रेडिएंट गाइस हम लेंगे शहद यानी कि हनी। हाफ टी स्पून हम शहद लेंगे और उसे इसमें डालेंगे। ये हमारी स्किन में चमक लाता है, झुर्रियों को दूर करता है। अब नेक्स्ट हम वन टीस्पून बेसन इसमें डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके रोज़ वाटर को डालते जाएंगे और एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने इसको कांच के बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसको अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हम अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेंगे और इस पैक को लेंगे और अपने पूरे फेस पे अच्छी तरह से लगा लेंगे। लगाने के बाद में फ्रेंड्स आपको पाँच से दस मिनट तक अच्छे से हल्के हल्के हाथों से अपने पूरे चेहरे की मसाज करनी है। मसाज आपको सर्कुलर मोशन में करनी है, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से करनी है। जैसे जैसे आप अपने चेहरे की मसाज करेंगी वैसे वैसे आपके चेहरे की गंदगी, इम्प्योरिटीज़ दूर होती जाएगी, साफ़ होती जाएगी, आपकी स्किन एकदम क्लियर होती जाएगी। और जब आप इसको रेगुलर यूज़ करती रहेंगी तो आपके देखेंगी कि आपके चेहरे से जो भी कालापन है या झाइयों के निशान हैं या झुर्रियाँ हैं वो सब धीरे धीरे साफ़ होने लगेगी और आप, आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा ग्लो करने लगेगा और आप अपनी उम्र से छोटी नज़र आने लगेंगी, यंग नज़र आने लगेंगी। इस रेमेडी को फ्रेंड्स आप कभी भी यूज़ कर सकती हैं, जब भी आपके पास टाइम हो आप इसको डे में भी यूज़ कर सकती हैं और शाम के टाइम भी आप इसको यूज़ कर सकती हैं। बस आपको इसको अच्छे मसाज करने के बाद में पाँच से दस मिनट के लिए इसको ऐसे ही रेस्ट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद में नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लेना है। अब हम सेकंड स्टेप की तरफ चलते हैं। सेकंड स्टेप के लिए हमें एक बाउल ले लेना है और जो फर्स्ट स्टेप पे हमने चेहरे के लिए जो रेमेडी बनाई थी उसी में से चार टीस्पून हम उस रेमेडी को सेकंड बाउल में डाल लेंगे। अब नेक्स्ट हमें लेना है, जब हमने आलू को ग्रेट करके जब उसका जूस अलग किया था और बचा हुआ जो उसका पल्प था वो हमने साइड में रखा था ना फ्रेंड्स, उसी को लेना है और इस रेमेडी के अंदर डाल देना है। आलू हमारे हाथों पैरों पे झाइयाँ, कालापन और झुर्रियों को हटाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे हम कोलगेट का पेस्ट। यहाँ पे वन टीस्पून हम कोलगेट पेस्ट को ले लेंगे। कोलगेट पेस्ट स्किन वाइटनिंग में बहुत ज़्यादा मदद करता है। ये हमारी स्किन से झाइयों को, झुर्रियों को, कालेपन को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। नेक्स्ट लेंगे half teaspoon coconut oil. Coconut oil हमारी स्किन को मॉइस्चराइज रखता है और हमारी स्किन से झुर्रियों को दूर करता है। नेक्स्ट लेना है हमें हाफ टी स्पून नमक। नमक हमारे स्किन से कालेपन को काटने का काम करता है। सभी इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी इंग्रेडिएंट को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो फ्रेंड्स, हमारी यहाँ पे hand and feet whiten and tighten remedy बन के तैयार है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि इसे भी हमें अप्लाई कैसे करना है। इस रेमेडी को फ्रेंड्स आपको लेना है और आपके हाथों पे, पैरों पे जहाँ भी टैनिंग जमी है या झुर्रियाँ बहुत ज़्यादा आने लगी है, वहाँ पे इस रेमेडी को आपको ऐसे लगा लेना है। अगर आपकी गर्दन काली है या पीठ काली है तो वहाँ पे भी आप इस रेमेडी को लगा सकते हैं। इस रेमेडी को अच्छी तरह से पहले लगा लीजिए, उसके बाद में आपको पाँच से दस मिनट तक सर्कुलर मोशन में अच्छी अच्छी मसाज करनी है, बिल्कुल आराम से धीरे धीरे मसाज करनी है। फ्रेंड्स, हमने इसमें जो जो भी इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं ना, वो आपकी स्किन से कालेपन को, मैल को, टैनिंग को काटने का काम करेगी और आपकी स्किन को एकदम फेयर और साफ़ कर देगी, सारा मैल गंदगी को हटा देगी। ये एक स्क्रब का भी काम करेगी। फ्रेंड्स, ये इतनी अच्छी रेमेडी बन के तैयार हुई है। आपके शरीर पे जहाँ भी कालापन है या टैनिंग जमी है, आप फुल बॉडी पे इस रेमेडी को यूज़ कर सकती हैं। गर्दन पे कर सकती हैं, पीठ पे, हाथों पैरों पे, घुटनों पे, नकल्स पे या आपके पैरों पे, टखनों पे जो कालापन जम जाता है वहाँ पे सभी जगह आप इसको लगाइए और हल्के हल्के हाथों से मसाज करिए, सारी टैनिंग ख़त्म हो जाएगी और स्क्रबिंग का ये काम करेगी। तो जो, जो भी आपकी इम्प्योरिटीज़ है या डेड सेल्स है वो सारे दूर हट जाएंगे और आपकी स्किन एकदम चमकदार हो जाएगी। फ्रेंड्स, 10 मिनट तक आपको अच्छे से मसाज करनी है और फिर 5 से 7 मिनट तक आप इसको ऐसे ही रहने दीजिए। उसके बाद में नॉर्मल वाटर से हाथों पैरों को अच्छे से वॉश कर लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी स्किन कितनी ज़्यादा ग्लो कर रही है और एकदम चमकदार हो गई है। आपको इस स्टेप को सप्ताह में 2 से 3 बार ज़रूर करना है और धूप में जाकर आने के बाद तो आपको फ़ौरन इस रेमेडी को यूज़ करना है। अब यहाँ पर कोकोनट ऑयल लेना है और थोड़ा सा और इससे हल्के हल्की सी मसाज कर लेनी है। I hope आपको ये 2 स्टेप रेमेडी पसंद आई होगी और पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेमेडी के साथ। Thanks for watching.